हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel PhysioERA. I am your host Khadija. तो आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है rhomboid muscle. Rhomboid muscle भी हमारी टू टाइप्स में होगी, मेजर और माइनर। हमने इनके साइज़ के अकॉर्डिंग इनका नेम रख दिया है, जो बड़ी वाली है उसे मेजर कह दिया है और जो छोटी वाली है उसे माइनर कह दिया है। हम जो डिस्कस कर रहे हैं वो अपर लिम्ब की मसल्स डिस्कस कर रहे हैं जो कि हमारे वर्टिब्रल कॉलम से कनेक्ट कर रही थी अपर लिम्ब को, और उनमें ये third one and fourth one है। तो आइए देखते हैं रोम्बॉइड मसल कैसी मसल है हमारी, जो हमारे एक्सियल स्केलेटन को यानी ये वर्टिब्रल कॉलम को हमारे अपेंडिकुलर स्केलेटन यानी हमारे अपर लिम्ब से, ठीक है, कैसे जोड़ती है, पोस्टीरियरली। तो पोस्टीरियरली हमारे वर्टिब्रल कॉलम से हमारे अपर लिम्ब को या हमारे एक्सियल स्केलेटन को अपेंडिकुलर स्केलेटन से कनेक्ट करने वाली मसल जो है वो रोम्बॉइड मेजर है, ठीक है। तो अब हम सबसे पहले rhomboid मेजर और माइनर में से rhomboid मेजर डिस्कस करेंगे, ठीक है। इसका ओरिजिन जो है वो spinous process of T two to T five से हो रहा है। यानी देखिए ये हमारी थोरेसिक का सेकंड वर्टिब्रा है, थोरेसिक वर्टिब्राज में से सेकंड वर्टिब्रा है, यहाँ से इसका ओरिजिन हो रहा है थ्री फोर एंड फाइव, यहाँ से इसका ओरिजिन हो रहा है, ठीक है। एंड अब इसका इंसर्शन, इंसर्शन कहाँ हो रहा है, medial border, medial border of scapula, ये स्कैपुला का मीडियल बॉर्डर है। अब मीडियल बॉर्डर क्यों है, क्योंकि ये टुवर्ड्स the body है, ठीक है, टुवर्ड्स the body, body के तरफ को, बॉडी के सेंटर की तरफ को जो पोर्शन होगा वो मीडियल होगा। तो ये मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला से अटैच्ड है। और ये मीडियल बॉर्डर भी कौन सा वाला, स्पाइन से नीचे वाला, ये स्पाइन है स्कैपुला की, तो इससे नीचे वाले बॉर्डर से जो कनेक्ट होगी वो हमारी rhomboid मेजर मसल कनेक्ट होगी। अब हम इसका एक्शन देखते हैं। एक्शन क्या है इसका, स्कैपुला का रिट्रैक्शन, स्कैपुला को रिट्रैक्ट करने का काम जो है वो मेजर मसल का है। और इसको स्कैपुला को डाउनवर्ड रोटेट, नीचे की तरफ को ऐसे रोटेट जो करेगी वो भी हमारी rhomboid मेजर मसल करेगी। और इसका एलिवेशन, एलिवेशन यानी इसको ऊपर की तरफ जो पुल करेगी वो भी हमारी rhomboid मेजर मसल की वजह से पॉसिबल होगा। अब हम इसका नर्व सप्लाई देखते हैं। इसका नर्व सप्लाई क्या है, dorsal scapular nerve C four और सी फाइव, ठीक है, C four to C five. Dorsal scapular nerve जो है इसको मसल को सप्लाई करेगी। अब हम अपना rhomboid मेजर कंप्लीट करने के बाद rhomboid माइनर को देखते हैं।
फिगर में आपको rhomboid माइनर ये वाली दिख रही होगी एंड ये rhomboid मेजर है। तो अब हम rhomboid माइनर देखते हैं, ये कहाँ से ओरिजिनेट होती है? Spinous process of C seven to T one. Spinous process है ये, ये स्पाइनस प्रोसेस होती है जो बीच में होती है, ठीक है, जिसे हम पाल्पेट कर सकते हैं, जिसे हम जब हम अपने बैक पे फिंगर लगाते हैं अपने वर्टिब्रल कॉलम पे, जो हम, अ, फील करते हैं वो स्पाइनस प्रोसेस होती है। और इसके साइड में जो प्रोजेक्शन है ये ट्रांसवर्स प्रोसेस। तो इसका ओरिजिनेशन कहाँ से हो रहा है? स्पाइनस से नहीं, ट्रांसवर्स से नहीं हो रहा है, स्पाइनस प्रोसेस से हो रहा है। किसकी? सी सेवन की और टी वन की, ठीक है। अब हम देखते हैं इसका, अ, इंसर्शन कहाँ पे है। इसका इंसर्शन है मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला। इसका इंसर्शन कहाँ हो रहा है? ये स्कैपुला का मीडियल बॉर्डर है, अंदर के साइड वाले, इस बॉर्डर पे जाके इसका क्या हो रहा है? इंसर्शन। ओरिजिनेशन यहाँ से, इंसर्शन यहाँ से, ठीक है। अब हम देखते हैं इसका एक्शन। इसका एक्शन भी सेम एज rhomboid मेजर वाला है। ये स्कैपुला का रिट्रैक्शन में हेल्प करेगा, ये डाउनवर्ड रोटेशन में हेल्प करेगा स्कैपुला के, और स्कैपुला के एलिवेशन में हेल्प करेगा। एंड इसका जो नर्व सप्लाई है वो भी सेम एज rhomboid मेजर के तरह, ये भी dorsal scapular nerve C four C five से, अ, सप्लाई होगी इसकी नर्व सप्लाई। ओके, ये दोनों मसल का सिर्फ ओरिजिन और इंसर्शन चेंज है, बाकी सब चीज़ें इनकी लगभग सेम है। ओके, जस्ट इन्हें अलग-अलग इसीलिए कर दिया है इनके साइज़ की वजह से, बाकी इनका सिर्फ ओरिजिन और इंसर्शन चेंज है। तो अब हम चलते हैं इसके क्लिनिकल रेलेवेंस की तरफ। क्लिनिकल रेलेवेंस में हम लेंगे इसका rhomboid muscle pain, overall rhomboid muscle का लेंगे, कोई मेजर माइनर दोनों इंक्लूड हैं इसमें, ठीक है। तो rhomboid मसल पेन में हम क्या देखते हैं, पेन का जो लोकेशन होगा वो अपर बैक, जाहिर सी बात है ये cervical and thoracic T five to T, T five तक हमारे अपर लिम्ब में ही, अ, अपर बैक में ही इंक्लूड है, तो हमारा अपर बैक में लोकेशन रहेगा पेन का। Under the neck and between shoulder blades and spine, जो हमारी नेक है उसके अंडर और हमारा शोल्डर ब्लेड, यानी ये जो हमारा शोल्डर ब्लेड है, स्कैपुला है, इसके कहाँ होगा, बीच में, यहाँ शोल्डर के, यहाँ स्कैपुला के बीच में और इधर एक स्कैपुला होगा उसके बीच में, तो ये कहाँ होगा हमारा लोकेशन पेन का के बीच में रहेगा, ये हमारी पेन साइट रहेगी, ठीक है, ये हमारे पेन की साइट रहने वाली है या लोकेशन रहने वाली है। सिम्टम्स क्या क्या रहेंगे, हमारे सिम्टम्स क्या क्या होंगे जब हमारे rhomboid muscle dysfunction हो जाएगा या डिफॉर्म हो जाएगा, तो उसमें हमारे अपर बैक में टेंडरनेस रहेगी, ठीक है, टेंडरनेस रहेगी वहाँ पे और टाइटनेस रहेगी, हमारी मसल जो है वो टाइट रहेगी, रिलैक्स नहीं रहेगी और उसमें स्वेलिंग, वहाँ पे हमारे स्वेलिंग जो है हमें देखने को मिलेगी, ठीक है। लॉस ऑफ मूवमेंट, हमारे मसल में प्रॉब्लम है तो जाहिर सी बात है वहाँ पे मूवमेंट वो रेस्ट्रिक्ट करेगी ही करेगी। पेन, जब हम ब्रीदिंग करेंगे तब हमारा पेन जो है वो हमें ज़्यादा फेल्ट होगा, तो पेन कर जब हम ब्रीदिंग कर रहे हैं तब पेन फेल्ट होगा हमें, because कहीं ना कहीं ये देखिए रिब्स के अंडर भी इसका कुछ प्रॉपर्टीज़ देखने को आपको मिल जाती हैं। तो यहाँ पे अब हम देखते हैं इसके कॉजेज़, कॉजेज़ क्या रहेंगे इसके, हमारा किस वजह से होगा। अगर भाई हमारा पुअर जो है वो इन पोस्चर जो है वो पुअर है या इनकरेक्ट है, हम सही तरह से अपना पोस्चर नहीं मेंटेन कर रहे हैं तब हमें होगा, या हम ज़्यादा वक्त के लिए बैठ रहे हैं, या हम स्ट्रेचिंग कर रहे हैं अगर अपनी मसल की, तो हमने उसे ज़्यादा स्ट्रेच कर लिया, ज़्यादा स्ट्रेच कर लिया, जाहिर सी बात है स्ट्रेचिंग की वजह से भी वो टीयर हो सकती है, या पुश या पुल की वजह से भी वो टीयर हो सकती है। तो अगर टीयर हो गई है हमारी मसल तब भी हमारे rhomboid muscle में डिसफंक्शन हो जाएगा। इंजरी अगर कोई हो जाती है, स्ट्रेन आ जाता है जिसकी वजह से हमारी इंजरी हो जाती है, तब भी हमें वहाँ पे rhomboid muscle पेन कोज कर देगा वो। ओवर यूज़, हम ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं अपनी मसल का, ज़्यादा इसको यूज़ में ला रहे हैं, तो वहाँ पे क्या होगा कि ये डिफॉर्म होने लगेगी, ये ऐसे डिसफंक्शन शो करेगी। और ओवर यूज़ या फिर हम कोई भी ऐसा स्पोर्ट ले रहे हैं जैसे कि हमारा टेनिस हो गया या गोल्फ हो गया, तो उसमें ये हमें rhomboid muscle पेन कोज कर सकता है। अब हम देखते हैं कि ट्रीटमेंट, अब अगर हमारा rhomboid muscle पेन हो गया है तो हम क्या ट्रीटमेंट दें उसे। हम राइस मतलब उसे रेस्ट दें, ओके, फिर आइसिंग करें वहाँ पे मसल पे जो हमारी लोकेशन है पेन की वहाँ पे, और हम उसे कंप्रेशन दें और उसे एलिवेशन दें। ये हमारा पूरा प्रोटोकॉल होता है, ठीक है। इसको फॉलो करके हम उसे ट्रीटमेंट दें, या फिर जहाँ पर उसके पेन रह रहा है उसे टॉपिकल ऑइंटमेंट लगाएं कोई इसके ऊपर, या उसे पेन रिलीवर्स दें अगर ज़्यादा पेन हो रहा है, एसिटामिनोफेन लाइक, है ना। और उसको मसल जो है उसका उसे स्ट्रेंथनिंग करनी बहुत ज़रूरी है, उसकी उससे स्ट्रेंथनिंग करनी ज़रूरी है, इसलिए उसे हम स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज प्रोवाइड करेंगे। उसकी स्ट्रेचिंग करनी ज़रूरी है ताकि वहाँ पे अच्छा हमारा ब्लड सप्लाई हो, जिसकी वजह से वो पेन जो है वो रिलीव हो जाए उसे पेन में, ठीक है। तो हम उसे इस तरह की एक्सरसाइज प्रोग्राम बना करके देंगे।
तो ये हमारा पूरा rhomboid मसल था, ठीक है। और मैं जस्ट इसको धीरे धीरे दिखा देती हूँ। ओके, ये हो गया हमारा कंप्लीट। एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक कीजिए इसे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें हमारे आने वाली वीडियोस के, तो आप बेल आइकन ज़रूर हिट करें। And thanks for watching, thank you.